हलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल टेक्निकल हेल पेम के आज आपको देखाएंगे यह ओकिनुवा एलेक्ट्रिक स्कूटर है इसका स्पीड इंक्रीज करेंगे मतलब स्पीड बढ़ाएंगे वो कैसे करता है आज का वीडियो में देखाएंगे बहुत लोगों ने देखाएंगे और स्पीड इंक्रीज करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है वो देखाएंगे तो आज का वीडियो में नया कुछ देखाते हैं चलिए और दूसरा मोडल का वीडियो देखना चाते हैं कैसे स्पीड बढ़ाता है वो वीडियो भी मेरे चैनल पर दिया हु को देखाते हैं तो देखिए इस electric scooter का speed बढ़ा के दखाएंगे speed increase भी बोलता है speed remove भी बोलता है speed unlock भी बोलता है कुछ भी भो लिए आज किसी स्कूटर का speed बढ़ा के देखाएंगे और speed बाढने के बाद क्या problem हो सकता है वो भी आज का वीडियो में बताएंगे और पूरा वीडियो देखके ही आप लोग कॉमेंट कीजिए आप लोग से रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो नहीं देखते हैं और पहले ही कॉमेंट कर देते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए पूरा वीडियो देखके कॉमेंट कीजिए वीडियो में ही आप लोग का एंसर मिल जा इसका फूल स्पीड आप लोगों को देखा देते हैं देखिए एक्सेलेटर घुमाया इसका फूल स्पीड है 27 टीक है 26 से 27 स्पीड आ रहा है फिर एक बार एक्सेलेटर देखके देखा देए आप लोग को देखिए फिर एक्सेलेटर दे रहे हैं देखिए 26 27 इसका speed full speed है देख लिजे फिर full accelerator दे रहे हैं 26 से 27 इसका speed है तो चली उसके बाद क्या कहरना होगा आप लोग को देखा देते हैं तो सबसे पहले आप लोग को यह seat खोल लेना होगा पीछे का जो seat है seat में चार बोल्ड रहता है उसको खोल लेना होगा चारों बोल्ड देखा देते हैं देखिए यह एक बोल्ड यह एक बोल्ड उधर एक बोल्ड और इधर एक बोल्ड यह चारों बोल्ड खोल लेना होगा ख controller खोल लेना होगा नई खोल के भी आप लोग कर सकते हैं लेकिन आप लोग को हम खोल के देखाएंगे खोल के देखाने से अछ्छा से आप लोग समझ पाएंगे तो देखिए यह controller यह controller खोल लेंगे यह controller इधर भी देख सकते हैं यह controller है चलिए इस controller को खोल लेते हैं और इस controller को खोलने के लिए दोनों screw रहता है controller का इधार एक और उधार एक और body में एक art लगा हुआ रहता है जो ground करते हैं इसको खोल लेते हैं खोल के आपको देखाते हैं वीडियो थोरा first कर लेते हैं नहीं तो वीडियो बहुत लांबा हो जाएगा और आप लोग को mcv भी खोल लेना होगा mcv श्रीफ एक lock में लगा हुआ रहता है आप ध्यान से देखिएगा controller खोलने के बाद यह जो johnson box है यह जो wire है इधर कुछ नहीं करना है यह motor की तरफ लगता है आपको जो करना है इधर oaring की तरफ इधर controller के दूसरी तरफ यह जो wire है इधर आपको करना है तो यह सब extra wire है यह black wire body के साथ लगता है controller पर यह extra wire कुछ है यह green wire भी extra है दोनो jack extra रहता है कुछ कुछ wire extra रहता है तो इधर आपको ध्यान से देखना होगा यह देखिए इधर जो jack pin रहता है यह jack pin इसमें ध्यान देखे देखिए बहुत ढ़नने का बाद मिला है तो सबसे पहले बाता देते हैं क्या होता है कुछ कुछ controller में दोनों white wire निकलके रहता है वो दोनों wire कभी लगा देते हैं तो speed बाढ़ जाता है कभी खोल के देखते हैं तो speed बाढ़ जाता है तो इस controller में ऐसा case नहीं है इसमें क्या हुआ है इस जो jack pin है ये female जो jack pin है इसमें एक ध्यान देखे देखना चीज है इसमें एक white wire कटा हुआ है मतलब wearing से जो wire आया है उसमें white wire लगा हुआ है लेकिन controller की तरब जो wire लग रहा है उसमें wire नहीं है jack pin पर कटा हुआ है jack pin मतलब जिसको connector कहते है connector का last में कटा हुआ था आप लोग को देखा देते हैं ये देखने का चीज है ध्यान से आपको धून के दिमंग लगा के ये करना पड़ेगा जो white wire है ये वाला wire wearing से आ रहा है लेकिन controller की तरब यहां पर कटा हुआ है देखा देते हैं देखिए यहां पर कटा हुआ है ठीक है controller पर लगा हुआ नहीं है ठीक है controller से wire निकल रहा है लेकिन यहां पर लगाया हुआ नहीं है आपको देखा थे हैं बाद में इस wire को ध्यान से देखा है ये सई है यह कहां ही पर भी यह कटा हुआ नहीं है तो इस पर जो काम करता है यह ओयर जो ओकिनेवा मोडल होता है हुआ पर एक एक्सेलेटर थोटल के हुआ इस्पीड बढ़ाने का स्विज रहता है आप लोग को देखा देते एक बार देखे यहां पर एक यह पुराना वाला एक्सेलेटर मूटी है तो हमने चेंज किया यह नया वाला लगाया टोटो का लगाया वो भी देखा देंगे आप लोग को कैसे टोटो का एक्सेलेटर आप लगा सकते हैं इजी पोसेस है दखाएंगे दूसरा वीडियो में यह एक्सेलेटर मूटी नया वाला है और यह कोंपनी से लगाया हुआ एक्सेलेटर मूटी आता है यहां पर एक स्पीड कांट्रोल का स्विच रहता है इकोनामी मूड स्विच यह स्विच का काम होता है आपको स्पीड बढ़ाता है स्पीड काम करता है कुछ-कुछ model में ये काम करता है कुछ-कुछ model में काम नहीं करता है जिस model में काम नहीं करता है उस model पर हुआ पर कटा हुआ रहता है company ने इसको चला के से काट देता है अब ये oil क्यों काटता है उसका भी region है वीडियो में आगे बताएंगे ये switch काम नहीं करता है इसलिए हुआ पर काटा हुआ रहता है कुछ-कुछ model पर हिया front पर भी हिया पर खुला हुआ रहता है वो भी आप लोग को देख लेना होगा हिया पर खुला हुआ रहता है jack pin आपको देखा देते हैं एक बार वीडियो में देखिए ये वाला jack pin खुला हुआ रह सकता है कुछ-कुछ model पर हिया पर भी खुला हुआ रहता है चलिए आप देखाते हैं controller पर तो देखिए ये वाला wire white वाला इधर लगा हुआ है वेडिंग से आ रहा है यह पर लगा हुआ है लेकिन इधर नहीं लगा हुआ है इधर देखिए धियान से आप आपको क्या कहना है वो आपको देखा देंगे यह वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है पुरा डिटेल्स देखा रहे हैं जिस model का नहीं हो रहा है तो यह सब चेक करिए जरूर हो जाएगा आप लोग का ठीक है तो यहाँ पर देखिए क्या चला की क्या कुमपानी ने यह जो controller है यहाँ पर black और white ओयर दिखाई दे रहा है लेकिन उधर नहीं है इधर देखिए धियान से यहाँ पर जब हमने तार को note किया गिंती किया इधर ज़्यादा है और उधर काम है ओयरिंग की तरफ कम है और इधर ज़्यादा है दोनों ओयर इधर ज़्यादा निकर रहा है वीडियो को धियान से देखिएगा तो अच्छा से आपको समझ माएगा देखिए इधर जो ओयर है एक black है और एक white है मतलब यह black और यह थोड़ा सा white देखिए यह टानने से निकल जा रहा है देखिए यह वाला देखिए यह वाला क्या क्या है चाला की से ओयरिंग पर घुसा हुआ था देखिए यह वाला ठीक है हमने जब note किया इधर ज़्यादा हो रहा है और ओयरिंग के तरफ कम हो रहा है तो इ ब्लैक के साथ जोड़ा हुआ रहेगा तो आपको स्पीड नहीं मिलेगा तो इसको खोल देते हैं खोल को आपको स्पीड बढ़ा के देकाते हैं कितना बढ़ता आप बताते हैं यह वायर क्यों काटा हुआ liquor है इसका रिजन क्या है तो देखिए कुंपा ने इसलिए काट के देता है अगर आपका 25 से इस्पीड जादा होगा तो आपको रोड टेक्स रेश्टेशन डाइविंग लाइसंस लग सकता है आट्यों का सारा नियम कानुन जतना है मनना पड़ेगा इस्पीड 25 से जादा होग तो चलिए आपको देखा थे हैं इसको खोल दिया उसके बाद इस्पीड देखा देते हैं कितना बर रहा है तो देखिए इगनेशन स्विच आउन किया चावी को आउन किया उसके बाद एक्सेलेटर दे रहे हैं तो देखिए एक्सेलेटर दिया है देखिए 36 इस्पीड आ गया फिर एक बार एक्सेलेटर दे के देखा रहे हैं केतना स्पीड आएगा एक्सेलेटर लो करके फिर देंगे तो देखिए फिर एक्सेलेटर दे रहे हैं केतना स्पीड आता है देखते हैं तो देखिए 35 स्पीड आ रहा है और इसमें बैटरी चार्ज काम है देखा रहा है देखिए बैटारी चार्ज काम है तो हम क्या कह रहे है आभी बैटारी चार्जर डाइरेट लागा दे रहे हैं केतना स्पीड आ रहा है देखते हैं तो देखिए हमने battery charger लगा दिया, देखिए हिहाँ पर लगा हुआ है battery charger, direct देखते हैं केतना speed आता है, तो देखिए हिहाँ पर controller भी wire खुला है, controller का यह है white wire और black wire दोनों खुला है, उसके बाद देखाते हैं केतना speed आता है, मतलब battery full charge होगा तो केतना speed आएगा, देखिए full accelerator दिये हैं, उसके बाद केतना speed आ रहा है, 42 speed आ रहा है, देखिए 42 speed आ रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा speed बढ़ गया, accelerator full दिया हुआ है, 42 speed आ रहा है, तो आज का वीडियो में देखाया, speed कैसे बढ़ाता है, ओकिनेवा रिच 30 model पर, ओकिनेवा रिच पर भी same process है, और बता इसको fitting करते करते बताते हैं, तो देखिए इसको tape देके लगाएंगे, जो तार खुले हैं wire उसको tape देके लगाएंगे, लगाते लगाते बताते हैं, तो देखिए सबसे पहले आपको speed बढ़ाते हैं, तो कुछ नहीं होगा, speed बढ़ाने पर ऐसा आपका controller motor पर कुछ effect नहीं पड़ेगा डोट्रीक डिश्टेशन डाविघि लाइसे लग सकता है और आप बताते हैं किस-kindous model पर आप कर सकते हैं तो देखिए जीस model पर जीसpan trials पर ऐसा सिस्टम रहेगा उसी model पर आप कर सकते हैं speed increase नहीं तो नहीं होगा जीस model पर जीस पर ऐसा सिस्टेम नहीं रहेगा उसमें स्पीड इंक्रीज नहीं होगा वो कुंपनी फिश्ट कर दिया है और ज्यादा स्पीड बढ़ाना चाते हैं तो हाई स्पीड कॉंट्र या मोटर लगा सकते हैं और एलेक्ट्रिक स्कूटर का नया नया प्रॉब्लम सौल्ब करना और बगल में बैल का आइकन आलनोटिफिकाशन करके रहेए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धने बाद मिलते हैं दूसरा वीडियो में और वीडियो अच्छा लागा तो ज़ूरों लाइक कीजिये सेयर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए इसी तरह नए नए वीडियो देखने के लिए